सीमा मसाला इक्कीस मसालों का पैकेज पाइए सिर्फ और सिर्फ दो सौ रुपए में। बड़ी इमली की चटनी और पाव किलो स्पेशल सालन का मसाला और भी दीगर इक्कीस मसालों का पैकेज।
Hindu Jan akrosh morcha के नाम पर नितेश राणे malegaon आए थे। यहाँ आने के बाद उन्होंने जिस तरह भड़काऊ भाषण दिया, ऐसा लग रहा था कि शहर का वातावरण ख़राब हो जाएगा। शहर का वातावरण ख़राब हो उसके लिए उन्होंने ये मुद्दा भी लिया कि किले के ऊपर जा कर के आसपास के जो आप बस्ती है उसके ताल्लुक से उन्होंने ये कहा कि आठ दिन के अंदर ये बस्ती उखड़ जानी चाहिए, बस्ती के लोगों ने अपना घर खाली करके दूसरी जगह चले जाना, नहीं तो नौ नौवें दिन आ करके बुलडोज़र से मैं पूरी बस्ती डिमोलिश कर दूंगा। ऐसा उन्होंने चैलेंज करके गए। जाहिर बात है हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं है और यहाँ किसी का बाप किसी के बाप का राज नहीं चलता है। बाबा साहब अम्बेडकर ने जो संविधान दिया है उस संविधान के मुताबिक देश चलता है। किसी के जो घर को इस तरह उजाड़ देना, जो लोग आज साठ सत्तर साल से यहाँ बसे हुए हैं उनको तुम आकर अपनी मन, मन मर्जी उखाड़ करके फेंक देंगे, ऐसा पावर आपके पास नहीं है। malegaon के अंदर टेंशन बहुत है। किला झोपड़पट्टी के लोग मेरे पास आए थे, मैंने कमिश्नर से टाइम लेकर के आज मीटिंग लगाई थी और कमिश्नर के सामने जो हमने थोड़ी बहुत बात रखी उससे कमिश्नर साहब को ये अंदाज़ा हो गया कि ये साठ सत्तर साल से बसे हुए लोग हैं और कानून के मुताबिक इनको यहाँ से इनकी मर्ज़ी के बगैर शिफ्ट नहीं किया जा सकता। कोई कानून ऐसा नहीं है, जबकि ये मामला लोक आयुक्त में चल रहा है और लोक आयुक्त की तरफ से जो गाइडलाइन आई है उसके पेश नज़र ये है कि ये जहाँ पर है उसी जगह पर इनको दोबारा आबाद किया जाए, ऐसा कोई रास्ता बनाया जाए। और अगर ये मुमकिन ना हो तो गवर्नमेंट जो है इनको कोई दूसरा मुतबादिल इंतज़ाम करके दे, और जब तक मुतबादिल इंतज़ाम नहीं होता इनको यहाँ से उखाड़ा हटाया नहीं जा सकता। और इस तरह की जो तीसरा सुझाव ये था कि घर कुल योजना के अंदर इनको जाना चाहिए, तो वो चीज़ इनको मान्य नहीं है, कबूल नहीं है, इसलिए कि वहाँ पर बेसिक सुविधा नहीं है। और ये जहाँ पर इनकी रोटी रोज़ी है वहाँ आने जाने में इनके दो सौ रुपये डेली के खर्च होंगे। ये दो चार सौ पाँच सौ रुपया कमाने वाले लोग अगर दो सौ रुपये रोज़ाना आने जाने के किराए में देंगे तो इनका घर कैसे चलेगा। ये सारे मुद्दे थे जिसको लेकर के कमिश्नर के साथ बैठे। बात ये हुई है कि कल दोपहर में फिर कुछ चुनिंदा लोग जिनको इस बात इस मामले की जानकारी है वो लोग बैठेंगे, बात करेंगे, कोई ऐसा अच्छा हल जो यहाँ रहने वालों के लिए काबिल कबूल होगा वो निकालने की कोशिश करेंगे।